Hello everyone and welcome back again. और मेरा आज का जो वीडियो है वो जीएस का, सॉरी upsc में एसे का जो पेपर हुआ है उसके ऊपर थोड़ी हम चर्चा कर लेते हैं। आज ही जो है ये पेपर संपन्न हुआ है, तो एसे के ऊपर आज क्या-क्या टॉपिक्स जो हैं जिसके ऊपर क्वेश्चंस आए हैं, तो आप में से जो भी लोग जो हैं upsc की या फिर RAS की तैयारी कर रहे हैं तो वो ज़रूर से इस वीडियो को देखिएगा। तो क्योंकि इनके ऊपर देखिए कि क्वेश्चन तो हालाँकि रिपीट नहीं होता है कभी भी, टॉपिक कभी रिपीट नहीं होते हैं, लेकिन एक ये है कि आइडिया ज़रूर मिलता है कि किस प्रकार के सवाल जो है, प्रश्नों की प्रकृति क्या है वो ज़रूर पता चलती है। एक बात ध्यान रखिएगा, जब भी आप upsc की तैयारी करते हैं तो एक तो आपका वैकल्पिक विषय यानी ऑप्शनल पेपर जिसके कि दो पेपर होते हैं, और एक आपका निबंध, ये आपके निर्णायक होते हैं, यानी कि ये आपको रैंक दिलवाते हैं, ये आपको पास भी करवाते हैं, रैंक भी दिलवाते हैं। क्योंकि जीएस के जो पेपर्स होते हैं उसमें सबका ज्ञान लगभग जो है ऊपर नीचे अगर आप कर भी लें तब भी समान होता है, तो नंबर्स जो है उसमें ज़्यादा वेरी नहीं करते। लेकिन अगर आपका ऐसे लिखने की क्षमता आपकी अच्छी है, निबंध लिखने की क्षमता आपकी अच्छी है और ऑप्शनल आपका अच्छे से तैयार है, तो आप जो है इस परीक्षा के अंदर बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो आज देखिए हम एसे के अंदर देखिए इसमें दो एसे जो है आपको लिखने होते हैं, तो सेक्शन ए और सेक्शन बी में से दो एसे आते हैं। तो देखिए सेक्शन ए जो होता है, और हाँ दोनों एसे जो होते हैं 125 नंबर का एक एसे होता है जो कि 250 नंबर के दोनों एसे हो गए, और 1000 से 1200 शब्द में आपको इसको लिखना होता है। देखिए एसे की जो आ, आ, कहते हैं प्रकृति है, तो सेक्शन ए के अंदर आपसे फिलोसॉफिकल एसे पूछते हैं वो लोग, ठीक है, जिसमें आपको थोड़ा दर्शन वगैरह जो है मिक्स करके लिखना पड़ता है। जैसे कोई कोई लोग नहीं बोलते हैं, जैसे मैं भी कभी बोलती हूँ कि जैसे आज मेरा, मैं हर बार मेरे स्टूडेंट्स को जिनको पढ़ाती हूँ बोलती हूँ कि simplicity is the ultimate sophistication. अगर तुम किसी बात को आ, गागर में सागर भरने की क्षमता रखते हो, इसका मतलब तुम उस टॉपिक पे एकदम क्लियर हो। तो वही क्वेश्चन आज इस पे आया है। तो जो है मेरे कई लोगों का मैसेज आया था कि आप बोलती हैं और वही इसमें क्वेश्चन भी बन करके आया है। उसी तरीके से सेक्शन बी जो है उसके अंदर जो है इस प्रकार के पूछे जाते हैं जिसमें कि हाँ आप कुछ फैक्ट्स को इन्वॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो आपका हाइपोथेटिकल होता है, जो हम सोचते हैं, जो हमारे व्यवहारिक है, दर्शन वाला ज्ञान है, उसमें आता है सेक्शन ए, और सेक्शन बी आपका जो है थोड़ा सा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पे आता है, ठीक है। तो अब देखिए कि सेक्शन ए में आपसे क्या क्या पूछा गया है। चार इसमें दिए हैं जिसमें से आपको एक पे लिखना है। देखिए लाइफ is long journey, इसको हिंदी में पढ़ते हैं, मनुष्य होने और मानव बनने के बीच का लंबा सफ़र ही जीवन है, ठीक है। अब लिखिए इसके ऊपर कि जो है इंसान बनने से कुछ नहीं है, इंसान से जो कहते हैं ना मानवता की ओर हम जाते हैं, तो मानवता वाले जो गुण है ना उनके बारे में हमको इसके अंदर लिखना है। फिर है विचारपरक संकल्प स्वयं के शांतचित्त रहने का उत्प्रेरक है। थर्ड है, जहाज़ अपने चारों तरफ के पानी की वजह से नहीं डूबा करते, जहाज़ पानी के अंदर समा जाने की वजह से डूबते हैं। यानी कि अगर आपके कहते हैं ना कि सेल्फ डाउट जिस व्यक्ति के अंदर होता है तो उसको कहते हैं ना कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, आपने सुने हैं नहीं चीज़ें, तो वही इसके अंदर जो है वो कहना चाह रहा है जहाज़ के माध्यम से कि बाहर की दुनिया का इतना अंतर जो है नहीं पड़ता है, अगर आप अंदर संकल्प से मजबूत हैं तो जो है आप अपने किसी भी लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका संकल्प ही डगमगाया हुआ है तो आपके लिए जो है बाहर की छोड़िए, आप जो जो मन से हार गया वो अपने लक्ष्य को कभी अचीव नहीं कर पाता है। नेक्स्ट है, सरलता चरम परिष्करण है, यानी simplicity is the ultimate sophistication. ठीक है, फिर सेक्शन बी में देखते हैं, जो हम है वह संस्कार है, जो हमारे पास है वह सभ्यता। बिना आर्थिक समृद्धि के सामाजिक न्याय नहीं हो सकता, किंतु बिना सामाजिक न्याय के आर्थिक समृद्धि निरर्थक है। यानी कि एकदम वाइस से वर्जा टाइप का चीज़ पूछी। ऐसा ही एक बार और आया था जिसमें पूछा था गरीब इसलिए गरीब है क्योंकि वह गरीब है, तो इसके ऊपर लिखना था। तो काफ़ी अच्छा लेवल का ऐसे है। पितृसत्ता की व्यवस्था नज़र में बहुत कम आने के बावजूद सामाजिक विषमता की सबसे प्रभावी संरचना है। फिर है अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में मौन कारक के रूप में प्रौद्योगिकी। ठीक है, technology as the silent factor in international relations. जब कभी हम चर्चा करेंगे तो एक एक निबंध के ऊपर जो है कुछ जो है तीस पैंतीस मिनट की चर्चा करेंगे, जिससे कि जो है कुछ के ऊपर हमारे विचार जो है वो क्लियर हों। ठीक है, आज का जो मैंने क्रोनोलॉजी पढ़ाया था तो मैंने एक ब्रेन फीडिंग की बात की थी, सेंसेस फीडिंग की बात की थी, तो उसको मैंने इसी परिप्रेक्ष्य में कहा था। ठीक है, जब आप आंसर लिखने बैठते हैं और एक्सटेम्पोर लिखते हैं, यानी कि जब आपका कोई भी चीज़ जो है तैयार ना हो और आपसे पूछ लिया जाए और तब आपको कुछ बोलना हो, तो आप वही बोलते हैं जो आपके दिमाग में ऑलरेडी आपके सबकॉन्शियस माइंड में फीड होता है। तो इसीलिए कहती हूँ कि जब भी आप कोई चीज़ फीड करें अपने दिमाग में तो वो अच्छी चीज़ें होनी चाहिए जो आपके एग्ज़ाम के लिए भी उपयोगी हो, आपके व्यक्तित्व के लिए भी उपयोगी हो। ठीक है, तो चलिए हम इसको जो है कभी डिस्कस करेंगे। तो ये आज का पेपर मुझे बताना था आप लोगों को, तो आप जुड़े रहिएगा चैनल के साथ। Thank you so much.